Hello my dear friends, इस वीडियो में मैं आज आपको Computer Knowledge के अति महत्वपूर्ण एमसीक्यू बताने वाला हूँ, जो अभी अभी लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है Computer नेटवर्क का और Information technology का, उन सब का मैं एमसीक्यू यहाँ पे बताने वाला हूँ।
दोस्तों यहाँ पे मैंने 25 नए एकदम महत्वपूर्ण एमसीक्यू बताए हैं।
कई सारे दोस्तों ने मुझे कमेंट करके बताया है कि सर Computer का जो लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है उनके लेटेस्ट वीडियो बना के दीजिए, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और जो आने वाली कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, GSECL है, जेटको है, PGVCL है, उनमें जो Junior Engineer की रिक्रूटमेंट है और Plant attendant के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंस रहने वाला है वीडियो। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो चलिए दोस्तों हमारे पहले एमसीक्यू से हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, what is artificial intelligent. Artificial intelligent क्या है? एआई, जिसे हम एआई बोलते हैं। तो एआई है वो क्या है? हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा, making a machine intelligent. Machine की इंटेलिजेंट को फाइंड करने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट हम यूज़ करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाइथन वॉज डेवलप्ड बाय, जो पाइथन है वो किसने डेवलप किया है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें ए मिलेगा, गुडो वान रोसुम, उसने पाइथन के डेवलप किया है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, PHP stands for, PHP का फुल फॉर्म क्या है? तो कई बार हमें ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हमारा सही आंसर है वो हमें बी मिलता है, PHP hypertext pre processor, जिसे हम PHP बोलते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in Android application which file holds the internet. जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन हम यूज़ करते हैं तो इंटरनेट कौन सी फाइल को होल्ड करता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर मिलेगा वो हमें बी मिलेगा, मैनिफेस्ट फाइल है उसे हम होल्ड करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the father of IoT. IoT का फुल फॉर्म है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, जो अभी अभी लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है उसका आईओटी और एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग। तो आईओटी के फादर कौन है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें सी मिलता है, केल्विन एस्टोन है, उसे हम आईओटी के फादर के रूप में जानते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायग्नोस्टिक सर्विस फॉर कार, जो हम कार यूज़ करते हैं ना, वो कार के लिए डायग्नोस्टिक सर्विस क्या कौन सी है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें बी मिलता है, ऑटो बूट है वो सर्विस के लिए यूज़ की जाती है कार में। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाईफाई स्टैंड्स फॉर, वाईफाई का फुल फॉर्म क्या है? तो वाईफाई का फुल फॉर्म है वो हमें पता होना चाहिए। हमारा सही आंसर है ए, वायरलेस फाइडेलिटी है वो वाईफाई का फुल फॉर्म है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, making the smaller and smaller things have the ability to connect and interact.
जो यहाँ पे सबसे छोटा में छोटा उस पर किससे बोला जाता है, कनेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा, नैनोटेक, जिसे नैनो टेक्नोलॉजी भी बोला जाता है। जो नैनो टेक्नोलॉजी है वो आई आईओटी का एक पार्ट ही है, आरएफआईडी है, वो सब उसके पार्ट होते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which of the following is not involve in working of IoT, internet of things में इनमें से कौन वर्किंग नहीं करता। तो मैंने पहले ही क्वेश्चन में बताया, नैनोटेक है वो आईओटी का पार्ट है, आरएफआईडी है वो भी हमारा नैनो आईओटी का पार्ट है, सेंसर है वो भी हमारा, क्योंकि सेंसर के साथ ही आरएफआईडी कनेक्ट किया होता है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें डी मिलता है, सर्वर। सर्वर है वो आईओटी का वर्किंग पार्ट नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, RFID stands for, RFID का फुल फॉर्म क्या है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें बी मिलता है, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, जिसे हम आरएफआईडी भी बोलते हैं। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, a network of physical objects और things embedded with electronics और सॉफ्टवेयर्स। जो नेटवर्क को हम सॉफ्टवेयर और इलेक्ट्रॉनिक्स से एम्बेडेड करते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो उस जो फाइंड करते हैं उसके ऑब्जेक्ट, तो उसे क्या बोलते हैं। तो हमारा सही आंसर है वो हमें सी मिलता है, आईओटी बोलते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, हमें सीक्वेंस में कनेक्ट करना है, collect, communicate, blanks and act. तो यहाँ पे क्या होगा, पहले हम कलेक्ट करेंगे, उसके बाद कम्युनिकेट करेंगे, उसके बाद हम एक्नॉलेज करेंगे, उसके बाद हम एक्शन में लेंगे एक्ट। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें ए मिलेगा। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, several instructions execution simultaneously in, जो हम वन बाय वन इंस्ट्रक्शन देते हैं तो वो साइमल्टेनियसली किस तरह एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें बी मिलता है, पैरेलल प्रोसेसिंग में हम एग्जीक्यूट करते हैं। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, the technology that has the ability to interact with the world, जो हम टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं वो वर्ल्ड के साथ, दुनिया के साथ किस तरह से इंटरेक्ट होती है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें ए मिलेगा, एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, face recognition system is based on, जो हमारा फेस है वो हम थंबनेल में यूज़ करते हैं, तो हमारा फेस किस तरह से रिकॉर्गनाइज करते हैं वो किसके बेस के ऊपर है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें ये मिलता है, अप्लाइड एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Who is a father of AI? Artificial intelligence के पिता कौन है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें बी मिलेगा, जॉन मैककार्टी है, वो आईओटी सॉरी वो एआई के फादर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पिता है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, artificial intelligence has its expansion in the following application. तो यहाँ पे हमारे सामने चार ऑप्शन है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इनमें से कौन सी एप्लीकेशन के लिए हम एक्सपेंशन करते हैं? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो डी मिलेगा। गेम प्लेइंग के लिए भी हम एआई का यूज़ करते हैं, प्लानिंग एंड शेड्यूलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और रोबोटिक्स में भी हम यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Python was developed in which year? Python जो लैंग्वेज है वो पाइथन किस ईयर में डेवलप हुआ था, किस साल में? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें सी मिलेगा, 1989। उसके बाद जो क्वेश्चन है, which of the following statement print in P H P. P H P का फुल फॉर्म मैंने पहले ही बता दिया था। यहाँ पे तो हमारा सही आंसर होगा वो हमें स्टेटमेंट इको मिलेगा, सी, जो सी है हमारा वो सही आंसर है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, computer program that mimics the way the human brain processes information is called as. जो Computer का प्रोग्राम होता है वो ह्यूमन बीइंग प्रोग्रामिंग, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें सी मिलेगा, न्यूरल नेटवर्क जिसे बोला जाता है। Computer programming that mimics the way the human brain processing information is called as neural network. उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, IBM Watson super computer comes under blanks AI. जो एआई है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, उसमें से IBM Watson super computer से वो किसके अंडर में आता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ए, नैरो एआई के अंडर में है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, self driving car is example of. जो हम ड्राइविंग करते हैं वो सेल्फ ड्राइविंग कार है वो किसका एग्जाम्पल है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा, लिमिटेड मेमोरी का एग्जाम्पल है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, मशीन लर्निंग इन्वेंट बाय, जो मशीन लर्निंग एम, एम एल बोलते हैं ना, तो एम एल को किसने डेवलप किया है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर है वो हमें डी मिलेगा, आर्थर सैमुअल ने मशीन लर्निंग को इन्वेंट किया है। उसके बाद जो क्वेश्चन देखें, which one is not element of IoT, इनमें से कौन सा एलिमेंट आईओटी का नहीं है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें सी मिलेगा, सिक्योरिटी है वो आईओटी का एलिमेंट नहीं है। पीपल है, थिंग्स है, प्रोसेस है, वो सब हमारे आईओटी के एलिमेंट्स है, लेकिन सिक्योरिटी हमारा आईओटी का एलिमेंट नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Double I O T stands for, double I O T का फुल फॉर्म क्या है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा वो हमें बी मिलेगा, industrial internet of things, I I O T जिसे बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा B, industrial internet of things. तो दोस्तों मैंने यहाँ पे Computer नॉलेज और Information technology के लेटेस्ट जो अभी अभी ट्रेंड चल रहा है मार्केट में उसके 25 मोस्ट इम्पोर्टेंस MCQ बताए हैं। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाए। और यहाँ पे मैं आपको दूसरे मैंने Computer नॉलेज के रिगार्डिंग वीडियो भी बनाए हैं, उसकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा ताकि आपको उसमें भी पता चल सके। Thank you for watching my video.